हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Bonus Share और Right Share कैसे देख सकते हैं। तो आपने सिंपली गूगल पे आना है, इधर आपने टाइप करना है PSX financial announcements। इधर आपने सबसे पहला लिंक खोलना है। इधर आप देखें फोर्थ कॉलम में डिविडेंड, बोनस और राइट। जो से भी कंपनी बोनस इशू करती है, Right Share इशू करती है या डिविडेंड इशू करती है, वो इस कॉलम के अंदर आ जाता है। और इससे पिछले कॉलम के अंदर अनाउंसमेंट की जगह बताई जाती है कि कौन सी जगह के ऊपर कंपनी ने अनाउंस किया है। जिस तरह आप ये देखें जो सुई नॉर्दर्न गैसेस ने फाइनल डिविडेंड अनाउंस किया है वाई आर। वाई आर का मतलब है ईयर एंडेड, यानी कि साल ख़त्म होने के बाद जो इनकी एनुअल रिपोर्ट थी उसके अंदर इन्होंने ये अनाउंस किया। और इधर आती है बुक क्लोजर डेट, यानी कि बुक क्लोजर डेट जो है कब के जो है कंपनी की जो है किताबें बंद हो जाएंगी, तो उससे एक दिन पहले रिकॉर्ड डेट होती है, तो रिकॉर्ड डेट से दो दिन पहले तक आपने शेयर खरीदना होता है। तो अब इधर हम देखते हैं Bonus Share आप कैसे ढूंढ सकते हैं। इधर आपने कंट्रोल एफ प्रेस करना है, ब्रैकेट ओपन, बी लिखना है और ब्रैकेट क्लोज। इधर ही आपके सामने टोटल 15 रिजल्ट्स आ गए, यानी कि 15 कंपनीज हैं जिन्होंने बोनस इशू किया है। इधर अब हम किसी भी कंपनी को देख लेते हैं, मिसाल के तौर पे सर्विसेज को देख लेते हैं। इसने जो है 31/12/2020, यानी कि साल ख़त्म होने के बाद वाई आर मतलब ईयर एंडेड के बाद जो है इसने बोनस अनाउंस किया है। इनके लिए बुक क्लोजर डेट क्या है, 22/4/2021, यानी कि 22/4/2021 को कंपनी की जो किताबें हैं वो क्लोज़ हो जाएंगी, यानी कि 22 तारीख को जो है बुक क्लोज़ हो जाएगी, उससे एक दिन पहले जो है रिकॉर्ड डेट होगी और उससे एक दिन पहले जो है एक्स डिविडेंड होगी, और 20 तारीख को जो है बोनस इशू हो गया होगा। तो अब मैंने जैसा आपको बताया था कि बोनस इशू हो जाने के बाद जो कंपनी की शेयर प्राइस होती है वो कम हो जाती है, तो इसकी भी मैं आपको अभी डेमोन्स्ट्रेशन देता हूँ। आपने इधर गूगल पे आना है, इधर आपने लिखना है D P S dot P S X dot com dot P K. इधर आपने इस लिंक को क्लिक करना है, इधर आपने आना है मार्केट में, इधर ये आपने आना है हिस्टोरिकल डेटा पे। हिस्टोरिकल डेटा पे आप आएंगे तो इधर आपने कंपनी का नाम लिखना है, ये सर्विसेज हैं, इधर अप्रैल 2021, तो जैसे 22 अप्रैल 2021 जो थी इसकी बुक क्लोजर डेट थी और उससे दो दिन पहले जो थी रिकॉर्ड डेट थी, तो 20 तारीख को जो इसकी शेयर प्राइस कम हो जानी चाहिए। तो इद-, तो इधर अब हम देखते हैं 19 तारीख को देखें 1180 जो थी इसकी शेयर प्राइस थी और 20 तारीख को बुक क्लोजर डेट से दो दिन पहले जो कि रिकॉर्ड डेट थी उस दिन को जो है शेयर प्राइस कम हो गई है, क्योंकि जो शेयर थे वो वन इंटू वन की रेशो में जिसे कहते हैं इशू कर दिए गए थे, यानी कि जिसके पास एक शेयर था उसके पास अब दो शेयर हो गए होंगे, तो जिसके पास पहले 1180 का एक शेयर था उसके पास अब 630 रुपये के दो शेयर हो गए होंगे। और ये जो प्राइस है ये ऊपर नीचे थोड़ी इसलिए जाती रहती है क्योंकि जो शेयर्स होते हैं मुसलसल ट्रेड होते रहते हैं, तो ट्रेड होने की वजह से जो उनकी प्राइस होती है वो ऊपर नीचे जिसे कहते हैं जाती रहती है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने Right Share कैसे देखने हैं और जो कंपनी है वो Right Share क्यों इशू कर रही है वो भी मैं आपको बताता हूँ। इधर से आपने वापस इसी कॉलम के अंदर आना है और जिधर बी लिखा हुआ था बी की जगह आपने लिख देना है आर। आर का मतलब है Right Share. जितने भी कंपनीज ने Right Share दिए होंगे वो सारे के सारे जो हैं वो आपको ये जो आपका ब्राउज़र होगा वो बता देगा। तो टोटल जो है 8 कंपनीज ने Right Share जिसे कहते हैं इशू किए हुए हैं। अब जिस तरह देख लें, मान लेते हैं ये वेव्स है, इसने 50% जो है Right Share जिसे कहते हैं इशू किए हैं, यानी कि जिसके पास भी कंपनी के दो शेयर होंगे उसके पास जो है एक एडिशनल शेयर लेने का राइट है। अब देखें लिखा हुआ है at a premium of rupees five per share, यानी कि कंपनी की जो फेस वैल्यू होती है वो दस रुपये होती है, तो ये टोटल जो है पंद्रह रुपये का शेयर इशू करेंगे, क्योंकि दस रुपये फेस वैल्यू और उसके ऊपर पाँच रुपये जो है ये प्रीमियम ले रहे हैं। तो अब इस कंपनी ने ये शेयर क्यों इशू किया है ये भी मैं आपको बताता हूँ। आपने वापस इसी जगह पे आना है, इधर आपने आना है अनाउंसमेंट में, इधर आपने आना है कंपनी अनाउंसमेंट्स पे, इधर आपने कंपनी का नाम लिखना है, वेव्स कंपनी है, इधर वेव्स लिख देते हैं, वेव्स एंड सिंगर। इधर इसने आपने लिखना है दो हज़ार इक्कीस और इधर आपने कर देना है सर्च। इधर आपने वापस कंट्रोल एफ प्रेस करना है अपने ब्राउज़र पे, इधर आपने लिखना है डिक्लेरेशन ऑफ Right Share. देखें डिक्लेरेशन ऑफ Right Share जो है ये उन्नीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को इन्होंने जो है Right Share डिक्लेयर किए थे और जो इसकी बुक क्लोजर डेट है वो सत्रह चार थी, यानी कि आपके पास जो है काफ़ी ज़्यादा तकरीबन महीने का टाइम था इसके शेयर ख़रीदने के लिए अगर आप इसके Right Share जो हैं लेना चाहते थे। बेशक डिविडेंड हो जाए, बेशक Bonus Share हो जाए, बेशक Right Share हो जाए, इन सब का जो प्रोसीजर होता है रिकॉर्ड डेट का, एक्स डिविडेंड डेट का, वो सेम होता है। तो अगर आपको नहीं पता कि ये रिकॉर्ड डेट वगैरह क्या कुछ होता है तो इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक आपकी स्क्रीन पर टॉप राइट कॉर्नर पर शो हो रहा होगा। इस वीडियो को जाके आप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि किस तारीख को अगर आप शेयर लेंगे तो आप ये Right Share और Bonus Share और डिविडेंड के जिसे कहते हैं एलिजिबल हो सकते हैं। तो ये डिक्लेरेशन ऑफ Right Share है। इधर आपने जो पी डी एफ है, पी डी एफ के ऊपर आपने क्लिक करना है, इसको आपने डाउनलोड कर लेना है। इस तरह जो है आपके सामने एक डॉक्यूमेंट्स है जिसे कहते हैं खुल जाएगा। अब इन्होंने जो है Right Share क्यों इशू किया है, ये आपने नीचे आना है। हर कंपनी का जो है डिक्लेरेशन ऑफ Right Share जो होगा डॉक्यूमेंट इसी तरह का होगा। इसके अंदर नीचे आके एक ये होगा purpose of the right issue, यानी कि जो कंपनी है ये राइट इशू कर रही है तो ये क्यों कर रही है, इसने बिज़नेस की एक्सपेंशन करनी है, इसने लोन उतारना है या इसने क्या करना है। तो जितने भी जो है पर्पज़ ऑफ Right Share के अंदर ये कंपनी की सारी की सारी जो है उन्होंने अपनी अपना रीज़न दिया होता है कि ये जो है Right Share क्यों इशू कर रहे हैं। तो जिस तरह अब ये कंपनी है इसको बेसिकली जो है बिज़नेस एक्सपेंशन के लिए जो है Right Share चाहिए, यानी कि बिज़नेस एक्सपेंड इसने करना है, इस तरह से इसको जिसे कहते हैं पैसे, पैसों की ज़रूरत है। और इधर राइट इशू के अगर आप प्राइस देखें तो देखें पंद्रह रुपये। जिस तरह मैंने आपको बताया था कि at a premium of at a premium of rupees five है, इसका मतलब है कि inclusive of premium of rupees five, यानी कि पंद्रह रुपये इसलिए कि दस रुपये कंपनी की जो है पर शेयर वैल्यू होगी और दस रुपये के ऊपर ये पाँच रुपये एक्स्ट्रा ले रहे हैं तो ये जो पाँच रुपये कहलाएगा ये प्रीमियम कहलाएगा। और टोटल जो है पंद्रह रुपये के ऊपर जो है ये एक शेयर जिसे कहते हैं इशू कर रही हैं। इधर आप अगर क्वांटम ऑफ राइट इशू पे आगे देखें तो देखिए फिफ्टी परसेंट है paid up capital of the company, that is fifty right share for every hundred ordinary share held by the share holder of the company, यानी कि रिकॉर्ड डेट के ऊपर जितने भी जिस बंदे ने शेयर खरीदे होंगे उसके फिफ्टी परसेंट जो है वो Right Share मज़ीद जिसे कहते हैं ख़रीद सकता है। और इन्होंने जो है पंद्रह रुपये के ऊपर पर राइट, एक Right Share जो इशू कर रहे थे, और इस तरह मैंने आपको बताया था मार्केट प्राइस से जो है कम प्राइस के ऊपर जो शेयर होता है वो इशू होता है। तो ये जो कंपनी है इसने इसकी जो अनाउंसमेंट डेट है वो है मार्च उन्नीस दो हज़ार इक्कीस। तो हम देखते हैं मार्च उन्नीस दो हज़ार इक्कीस पे कंपनी का जो अपना शेयर था वो कितने पे ट्रेड कर रहा था और पंद्रह रुपये का जो ये Right Share इशू कर रहे हैं इन दोनों में कितना डिफरेंस था।
अब 19 मार्च को देखें जो शेयर है वो बाईस रुपये के ऊपर ट्रेड कर रहा था, तो यानी कि आपको जो एक शेयर था वो मार्केट प्राइस से सात रुपये कम पे मिल रहा था। तो ये जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर होते हैं उनका राइट होता है कि एक तो शेयर उनको पहले दिया जाए, और जो कंपनीज होती हैं वो Right Share जो है मार्केट प्राइस से कम पे, जिसे कहते हैं एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को ऑफर करती हैं। लेकिन लाजमी नहीं है, कभी कभी जो मार्केट प्राइस है उसके ऊपर ये कभी कभी मार्केट प्राइस से ज़्यादा के शेयर के ऊपर, ज़्यादा प्राइस के ऊपर भी जो कंपनीज हैं वो Right Share इशू करती हैं जब उनको ज़्यादा कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है। तो आई होप आपको ये छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। फिर भी अगर आपके कोई सवालात हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। और इस वीडियो का पहला पार्ट देखने के लिए अपने स्क्रीन पर दी गई नीचे वाली वीडियो को क्लिक करें।